नमस्कार, मैं Anand Jain, head of department electrical engineering, आप सभी का गवर्नमेंट polytechnic कॉलेज Hanumangarh के यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। हमारी playlist electrical estimation and coasting में आज ग्यारह के V H T line की डिजाइन को समझेंगे और एक दो किलोमीटर की लेंथ में दो एंगल पॉइंट डेविएशन के साथ दो एम वी ए की लाइन Weasel conductor के साथ डिजाइन की जाएगी, जिसमें हम दो पोल के बीच में स्पान पचास मीटर लेते हुए लाइन में लगने वाले सारे मटेरियल एस्टीमेट को बनाएंगे। शुरू करते हैं आज का हमारा lesson design of eleven K V line. आज हम ग्यारह K V H T secondary distribution की three phase three wire line को, जिसमें दो M V A power carry हो रही है, उसे एल्युमिनियम के छह conductor two point five nine mm diameter के और बीच में एक कंडक्टर स्टील रीइंफोर्समेंट के साथ, जिसका aluminium cross section area fifty five mm square है। कमर्शियली Weasel conductors को हम pre stressed cement concrete pole structure पे या R C C pole structure पे, जिनकी हाइट नाइन मीटर है, लाइन को डिजाइन करेंगे तो दो पोल के बीच में स्पान पचास मीटर लेंगे। इस दो किलोमीटर लंबी लाइन में दो एंगल डेविएशन पॉइंट है। हमें हर किलोमीटर में सेग को कंट्रोल करने के लिए कट सेक्शन पॉइंट एंकरिंग का बनाना होगा और लाइन में स्टार्ट और एंड पे जो दो टर्मिनल पोजीशंस हैं वहां पर भी हम डबल पोल अरेंजमेंट्स यूज करेंगे। एच टी लाइन की डिजाइन के लिए प्रिलिमिनरी वॉक थ्रू सर्वे के बाद एक डिटेल सर्वे एनालिसिस के बाद पोल की लाइन में लोकेशंस को बनाते समय इन प्रिंसिपल्स का ध्यान रखते हैं। लाइन में पोल के बीच में स्पान को यूनिफॉर्म रखना होता है और लाइन में एक प्रॉपर स्ट्रेट लाइन अलाइनमेंट बनाया जाता है। ट्रांसमिशन लाइन को रोड के करीब जितना हो सके एस्टेब्लिश किया जाता है ताकि मटेरियल हैंडलिंग और मेंटेनेंस में सुविधाएं रहे। पोल को प्लांट करते समय वर्टिकल अलाइनमेंट को प्लम्बिंग से चेक करते हैं और पोल एक स्ट्रेट लाइन में रहेंगे तो लॉन्गिट्यूडनल फोर्सेज पोल्स पर स्ट्रेसेस डेवलप नहीं करेगा। हमें लाइन को इरेक्ट करते समय मिड स्पान में जब मैक्सिमम सैग हो जाता है, लाइन सबसे ज्यादा नीचे झूलती है, उस समय ग्राउंड क्लियरेंस को सेफ मेंटेन करना जरूरी है। लाइन को डिजाइन करते समय एंगल पॉइंट्स पे अब्रप्ट लाइन में चेंजेस नहीं होने चाहिए। हमें रिवर और रेलवे जैसी जो मुश्किल प्रकार की क्रॉसिंग्स हैं उन्हें अवॉइड करना चाहिए। पोल को जमीन में जहां कटान है, किसी नदी नाले की किनारे हैं, जहां मिट्टी टिकाऊ नहीं है, वहां नहीं लगाना चाहिए और अगर ऐसे स्थानों पर पोल को इरेक्ट किया जाता है तो सीमेंट कंक्रीट से प्रॉपर रिइंफोर्समेंट पोल का करना चाहिए। पोल की टोटल लेंथ का one six part underground foundation में प्लांट करना चाहिए। आज जब हम नौ मीटर लेंथ के पोल लेंगे तो डेढ़ metre one point five metre length को ग्राउंडिंग करेंगे और पोल के ग्राउंडिंग के पास सारी सेंट और दूसरी पोजीशन की प्रॉपर कॉम्पैक्टिंग पोल की स्टेबिलिटी मेंटेन करने के लिए की जाएगी। हम सारी एंगल डेविएशन पोजीशन पे और जहां हम एक किलोमीटर में एक सैग को काटने के लिए जो एंकरिंग कट सेक्शन पॉइंट्स बनाएंगे उन पे, और जो टर्मिनल का हमारा स्टार्ट और डेड एंड पोजीशन है वहां पर डबल पोल स्ट्रक्चर यूज करेंगे। एक डबल पोल लोकेशन के लिए चार से छह गाई सपोर्ट्स की आवश्यकता हो सकती है। वहीं एंगुलर डेविएशंस पे जो डबल पोल या सिंगल पोल हम लगाते हैं उन पे एक या दो गाई सेट्स एडिशनल सपोर्ट के लिए लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेसेस को हैंडल करने के लिए लगाने चाहिए। हालांकि आज की ट्रांसमिशन लाइन डिजाइन प्रॉब्लम में किसी भी प्रकार की क्रॉसिंग नहीं है, लेकिन अगर कोई transmission line road, rail, L T line या कम्युनिकेशन लाइन को क्रॉस करती है तो एंगल ऑफ क्रॉस नब्बे डिग्री रखना चाहिए या नब्बे के आसपास रखना चाहिए। क्रॉसिंग के समय डबल पोल स्ट्रक्चर के साथ लाइन को हॉरिजॉन्टली डिस्क टेंशन इंसुलेटर पे स्ट्रिंग करना चाहिए। नीचे प्रोटेक्शन के लिए क्रेडल गार्डिंग का इस्तेमाल करना जरूरी है और क्रेडल गार्डिंग और रोड पोजीशंस के बीच में जो ग्राउंड क्लियरेंस छह पॉइंट एक मीटर हमें चाहिए उसे भी मेंटेन करना है। क्रेडल गार्डिंग सेक्शंस की दोनों तरफ क्रॉसिंग्स के पोल पे बहुत इफेक्टिव और परमानेंट पाइप अर्थिंग करनी चाहिए। लाइन में स्ट्रेट अलाइनमेंट में अगर डेविएशंस आता है तो पिन इंसुलेटर के ऊपर हॉरिजॉन्टल टेंशंस आ सकती है, तो क्रॉस आर्म्स के पोल पर अलाइनमेंट को एडजस्ट करके हम पिन पर आने वाली इस तरह की टेंशंस को अवॉइड कर सकते हैं। अगर कहीं डबल पोल स्ट्रक्चर लगाना पॉसिबल नहीं है और एंगल डेविएशन आ रहा है तो दो स्ट्रेन इंसुलेटर के अरेंजमेंट से हम, जिनके बीच में हम सुटेबल जंपर का प्रोविजन कर देते हैं, इस तरह के इंसुलेशन के ऊपर आने वाली हॉरिजॉन्टल टेंशंस को रोक सकते हैं और इनको प्रॉपर स्टे अरेंजमेंट से काउंटर बैलेंस भी कर सकते हैं। आज की डिजाइन प्रॉब्लम में इस तरह का कोई केस नहीं है, लेकिन किसी दूसरी लाइन में इस तरह की एंगुलर डेविएशन सिंगल पोल के साथ एक ही पोल पे डबल स्ट्रेन इंसुलेटर लगाकर हम काउंटर बैलेंस कर सकते हैं। एक एच टी लाइन की डिजाइन में पोल के बीच में स्पेसिंग या पोल के बीच में स्ट्रिंग किया हुआ ओवरहेड वायर जब सैग या झोल बनाते हुए मिड स्पान में सबसे नजदीक जब ग्राउंड का होता है तो जो सेफ ग्राउंड क्लियरेंस है वो इंडियन इलेक्ट्रिसिटी के रूल सतहत्तर और पचासी के अनुसार होनी चाहिए। रूल पचासी कहता है कि हम लाइन में कंडक्टर पे जो टेंसाइल स्ट्रेंथ रखेंगे वो factor of safety two point five और कंडक्टर की जो अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ है उसके अनुसार मेंटेन रखनी होगी। और रूल सतहत्तर कहता है कि हमारी ग्यारह केवी लाइन अगर किसी रोड को क्रॉस कर रही है तो ground clearance across road six point one metre और अलोंग रोड पाँच पॉइंट आठ मीटर रखनी चाहिए। टेंशन को एक लिमिट से ज्यादा इंक्रीज करके सैग को घटा नहीं सकते और पोल की अगर स्पेसिंग बढ़ाते हैं और सैग लिमिट से ज्यादा होकर ग्राउंड क्लियरेंस को मेंटेन नहीं कर पा रहा है, पोल की हाइट ज्यादा नहीं है, तो नॉर्मल कोर्स में हम दो पोल के बीच में स्पान पैंसठ मीटर से ज्यादा ग्यारह केवी के लाइनों में नहीं रखते हैं। अगर हम ऊंचे पोल ने ज्यादा क्रॉस सेक्शन के कंडक्टर पे ज्यादा टेंसाइल स्ट्रेसेस डेवलप करके सैग को कम रखने की कोशिश करें तो हम इस स्पान को बढ़ा सकते हैं, लेकिन इस बढ़े हुए स्पान के लिए हमें इलेक्ट्रिक इंस्पेक्टर से एक रिटन कंसेंट प्राप्त कर लेनी चाहिए। दो पोल के बीच में स्पान लेंथ डिपेंड करती है पोल की हाइट कितनी है और हमारी जो minimum ground clearance six point one metre maintain करने के लिए हम मैक्सिमम कितना सैग अलाउ कर सकते हैं। स्पान लेंथ बढ़ने से स्क्वायर प्रोपोर्शन में सैग इंक्रीज होता है। अगर हम बीस परसेंट स्पान बढ़ाएंगे तो सैग चौवालीस परसेंट इंक्रीज हो जाता है। जब टेम्परेचर मैक्सिमम कंडीशंस पे हो, विंड वेलोसिटीज जीरो हो, उस समय सैग मैक्सिमम होगा। सैग को कम रखने के लिए हम ओवरहेड लाइन कंडक्टर में टेंशन्स इंक्रीज कर सकते हैं, लेकिन इंक्रीज टेंशन से हमारा जो सेफ्टी फैक्टर है और अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ कैपेबिलिटीज है कंडक्टर की, वो लिमिट्स क्रॉस नहीं होनी चाहिए। आमतौर पे कमर्शियल डिजाइन पे हम प्री स्ट्रेस सीमेंट कंक्रीट के आठ मीटर या नौ मीटर हाइट के पोल इस्तेमाल करते हैं। अगर हम नौ मीटर हाइट का पोल इस्तेमाल करते हैं और छोटा स्क्वायर, वीजल या रेबिट कंडक्टर का इस्तेमाल करते हैं तो स्पान को लगभग पचास मीटर रखा जा सकता है। इन कंडक्टर्स के क्रॉस सेक्शन ज्यादा नहीं है, इसलिए आप हॉरिजॉन्टल टेंशन इंक्रीज करके स्पान को बढ़ाते समय जो सैग बढ़ता है उसे कंट्रोल नहीं कर सकते। लेकिन डॉग कंडक्टर जिसका की एरिया सौ एम एम स्क्वायर है या बड़े साइज के जो ए सी एस आर कंडक्टर्स हैं उनमें हम सैग को नौ मीटर पोल के साथ पैंसठ मीटर तक ले सकते हैं। अगर हम एक्स्ट्रा हाइट ग्यारह मीटर के स्टील रेल पोल्स या ग्यारह मीटर के रिइंफोर्स सीमेंट कंक्रीट पोल लेते हैं जिनमें स्ट्रेंथ ज्यादा है और बड़ा कंडक्टर लेते हैं सौ स्क्वायर एम एम क्रॉस section वाला, तीन पॉइंट एक एम एम डायमीटर वाले क्रॉस सेक्शन वाला डॉग कंडक्टर या इससे भी बड़े क्रॉस सेक्शन वाले कंडक्टर लेते हैं तो हम दो पोल के बीच में ग्यारह केवी की एच टी लाइन के लिए स्पान को मैक्सिमम एक सौ सात मीटर तक ले जा सकते हैं। आमतौर पे सौ मीटर से ज्यादा स्पान की एच टी लाइनों को डिजाइन करना सेफ और इकोनॉमिक नहीं माना जाता। ग्यारह केवी की एच टी लाइन के लिए हम सीमेंट कंक्रीट का पोल लेंगे या मेटल स्टील का पोल लेंगे, नौ मीटर का पोल लेंगे कि ग्यारह मीटर का पोल लेंगे, वो बहुत सारी चीजों पर डिपेंड करता है। वो डिपेंड करता है हम लाइन का स्पान कितना लेना चाहते हैं। अगर छोटे स्पान हैं हम ज्यादा सैग को भी अलाउ कर सकते हैं तो हम आठ या नौ मीटर के प्री स्ट्रेस सीमेंट कंक्रीट के पोल्स पर कम टेंशन के साथ कंडक्टर्स को स्ट्रिंग कर सकते हैं। अगर कंडक्टर के सेक्शंस बड़े होते हैं तो हम टेंसाइल फोर्सेस को इंक्रीज करके सेग को रिड्यूस कर सकते हैं और स्पान को बढ़ा सकते हैं छोटे पोल के साथ ही। अगर हम ग्यारह मीटर के पोल लेते हैं, मजबूत पोल लेते हैं, आर सी सी के या रेल पोल लेते हैं, तो हमारी टावर्स के नंबर, उन पर लगने वाले इंसुलेशन, बाद में आने वाली मेंटेनेंस कॉस्ट कम हो सकती हैं। अगर हमारी लोकल कंडीशंस अर्बन है तो हम स्टील पोल्स ज्यादा पसंद करेंगे, रूरल लोकेशंस पे हम सीमेंट कंक्रीट के पोल भी इस्तेमाल करते हैं। अगर अर्बन कंडीशंस है तो हम हाई ग्यारह मीटर हाइट के पोल्स लेंगे ताकि हमें नंबर ऑफ पोल्स कम लगाने हो और ज़्यादा स्पान के साथ भी लाइन को डिजाइन की जा सके। आज की लाइन में हम आरसीसी पोल का इस्तेमाल करेंगे, जिन्हें हम स्टील की रोड्स को कंक्रीट स्लैब के अंदर रीइंफोर्समेंट के साथ यूज करते हैं। इनके सेक्शन स्क्वायर या रेक्टेंगल हो सकते हैं, नीचे से ये चौड़े होते हैं और ऊपर से सकड़े हो जाते हैं। आरसीसी के पोल परमानेंट नेचर के हैं, इनमें सेल्फ इंसुलेटिंग प्रॉपर्टीज हैं, लंबी लाइफ है, रेन और दूसरी वेदर कंडीशन से अफेक्ट नहीं होते हैं। लेकिन स्टील और कंक्रीट के इस्तेमाल के कारण ये न केवल वजन में भारी हैं, इनकी लागत भी ज्यादा होती है। हम ग्यारह मीटर के आरसीसी पोल के साथ बड़े स्पान्स बना सकते हैं। नौ मीटर के आरसीसी पोल ज्यादा टेंशन के साथ मोटे कंडक्टर को खींचने के काम भी लिए जाते हैं। जहां पानी इकट्ठा रहता है, वाटर लॉक्ड कंडीशंस है, वहां पे भी आरसीसी पोल इस्तेमाल किए जाते हैं। प्री स्ट्रेस सीमेंट कंक्रीट के आठ या नौ मीटर के पोल सपोर्ट्स बहुत ज्यादा इकोनॉमिक पोल सपोर्ट हैं। इनके वजन आरसीसी पोल की तुलना में हल्के हैं। इनमें कंक्रीट मिक्स के अंदर स्टील के वायर्स को डालकर उन्हें वाइब्रेटर की मदद से कंप्रेस करके ढाला जाता है। दोनों आरसीसी और pre stress cement concrete poles में ऊपर टॉप से ढाई सौ एम एम नीचे और नीचे बॉटम में ग्राउंड से जो डेढ़ सौ एम एम नीचे की पोजीशंस है उसमें एक पचास का जी आई आठ एस डब्ल्यू जी का तार अर्थिंग के लिए निकाला हुआ होता है, जिसे हम पोल की अर्थिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। Single pre stress cement concrete के पोल को हम स्टोन के जो मोटे पत्थर हैं, बोल्डर हैं या स्टोन की जो ब्लास्ट अवेलेबल है उसको मिट्टी में मिलाकर दबाकर इरेक्ट किया जा सकता है। जो आरसीसी के डबल पोल हैं, जो ज्यादा टेंसाइल स्ट्रेसेस के साथ काम करते हैं, जो एंगल डेविएशन और कट सेक्शन पोजीशंस पर लगाए जाते हैं, उन्हें हम सीमेंट कंक्रीट मिक्सचर एक तीन छह, एक सीमेंट, तीन कोर्स सैंड बजरी और छह जो स्टोन ब्लास्ट हैं और बड़े साइज के स्टोन ब्लास्ट चालीस एम एम के आमतौर पर इस तरह की फाउंडेशन की कंक्रीटिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं। जहां वाटर लॉक्ड कंडीशन है और हम किसी भी तरह का पोल इस्तेमाल करते हैं, वहां पे भी हम सीमेंट कंक्रीट मिक्सचर से पोल की ग्राउटिंग करते हैं। आज जब हम ग्यारह के वी एच वी की three phase three wire sub distribution line को डिजाइन कर रहे हैं तो सबसे पहले ए सी एस आर कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन की कैलकुलेशन की जाती है और वो डिपेंड करेगी ट्रांसमिशन लाइन में करंट या पावर ट्रांसमिशन वैल्यूज पर। और हम लाइन करंट की कैलकुलेशन अपरेंट पावर में रूट थ्री लाइन वोल्टेज का डिवीजन करके दो एम वी ए की मेरी लाइन ग्यारह के वी पे जब काम करेगी तो उसका लाइन करंट एक सौ पाँच एम्पियर होगा। ऐसी करंट कैरिंग कंडीशंस के लिए एल्युमिनियम का पच्चीस स्क्वायर एम एम के आसपास सफिशिएंट है। हमारे पास बीस स्क्वायर सेंटीमीटर का स्क्वायर कंडक्टर है, वो इनसफिशिएंट है और उससे बड़ा स्टैंडर्ड कंडक्टर तीस स्क्वायर एम एम साइज का सेवन स्ट्रैंड्स, छह एल्युमिनियम के और एक स्टील का reinforcement two point five nine mm twelve S W G के जब हम इस्तेमाल करेंगे तो वो एक सौ पाँच एम्पियर करंट कैरिंग कैपेसिटीज रखेगा। इसकी मैक्सिमम या safe current handling limit एक सौ साठ एम्पियर है। वीजल और स्क्वायर छोटे क्रॉस सेक्शन के कंडक्टर्स हैं और हमारा पोल नौ मीटर हाइट के हैं, तो हम बहुत ज्यादा स्पान इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि अगर हम स्पान बढ़ाएंगे तो सैग बढ़ेगा और ग्राउंड क्लियरेंस मेंटेन करना मुश्किल हो जाएगा। छोटे क्रॉस सेक्शन के कंडक्टर में हम टेंशन्स भी कंडक्टर में इंक्रीज नहीं कर सकते, तो ऐसी कंडीशंस में पचास मीटर का स्पान नॉर्मल है और अगर हमारी लाइन दो किलोमीटर लेंथ की है तो उसमें पचास पचास मीटर के चालीस स्पान्स कैलकुलेट हो जाएंगे और हमें स्पान से एक ज्यादा सपोर्ट्स की जरूरत होगी, तो हमें इकतालीस पोल सपोर्ट्स की जरूरत होगी। इस लाइन में दो जगह एंगल डेविएशंस हैं। हर किलोमीटर में एक जगह हम सेक को सेक्शनलाइज करने के लिए कट पॉइंट्स बनाते हैं जिन्हें स्पेशल एंकरिंग देते हैं, और स्टार्ट और एंड पे जो मेरी टर्मिनल्स हैं वहां पे भी हम डबल पोल स्ट्रक्चर्स इस्तेमाल करेंगे। डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में सेक के असर को जो लगातार हॉरिजॉन्टल स्ट्रेसेस बनाकर इंक्रीज हो जाता है, कंट्रोल करने के लिए हम पचास मीटर स्पान में हर दसवें स्पान के बाद जो पोल आएगा दोनों तरफ लाइन के एंड से, वहां हम डबल पोल स्ट्रक्चर लगाकर स्पेशल स्टे ग्राउटिंग करके डिस्ट्रीब्यूशन लाइन के कंडक्टर की हॉरिजॉन्टल टेंसाइल स्ट्रेसेस है उन्हें न्यूट्रलाइज करेंगे। तो स्पान में ग्यारह नंबर स्टार्ट से जो टावर है और एंड टावर से इकतालीस सारे हमारे टावर्स थे, दस पहले जो इकतीस नंबर टावर है वो हमारे कट सेक्शन एंकरिंग टावर हो जाएंगे। दो जगह यहाँ सत्रह नंबर और बाईस नंबर पे एंगुलर डेविएशन ज्यादा है तो वहां हम एंगल डेविएशंस पे डबल पोल अरेंजमेंट और चार स्टे से स्पेशल ग्राउटिंग करेंगे ताकि लाइन में मैकेनिकल स्ट्रेंथ मेंटेन रहे। तो हम कुल छह जगह दो कट सेक्शन, दो एंगुलर डेविएशन और दो टर्मिनल पोजीशंस पर डबल पोल स्ट्रक्चर यूज करेंगे और बाकी इकतालीस में से जो पोल स्ट्रक्चर है उन्हें हम सिंगल पोल स्ट्रक्चर यूज कर लेंगे। सिंगल पोल स्ट्रक्चर पे हम वी शेप्ड में क्रॉस आर्म्स लगाकर पिन इंसुलेटर से लाइन को एक दूसरे और टावर से इंसुलेट करेंगे। वहीं डबल पोल पे हम स्ट्रेट एम एस चैनल की क्रॉस आर्म्स लगा के स्ट्रेन टाइप डिस्क इंसुलेटर इस्तेमाल करेंगे और दोनों तरफ की डिस्क के ऊपर जंपर का कनेक्शन टावर से पिन इंसुलेटर द्वारा इंसुलेटेड रहेगा। इस लाइन में छह जगह हमने आर सी सी के डबल पोल स्ट्रक्चर यूज करने हैं और टोटल इकतालीस पोल सपोर्ट में से छह कम करने पे बची हुई पैंतीस पोजीशंस पर हम प्री स्ट्रेस सीमेंट कंक्रीट के नौ मीटर हाइट के पोल्स का इस्तेमाल करेंगे। इन सभी पैंतीस पोल पे पिन इंसुलेटर को लगाने के लिए हम वी शेप में क्रॉस आर्म्स का इस्तेमाल करेंगे। बची हुई छह लोकेशंस पे हम डबल पोल के बारह पोल सपोर्ट आर सी सी के, जिनमें ज्यादा टेंसाइल फोर्स सहने की ताकत है, वो प्री स्ट्रेस सीमेंट कंक्रीट से ज्यादा मजबूत हैं, उसी नौ मीटर हाइट के इस्तेमाल करेंगे। इन डबल पोल्स पे जो बीच में हमारे Anchoring cut section double poles हैं और एंगल डेविएशन के डबल पोल्स हैं, उन पे हर डबल पोल पे दो हॉरिजॉन्टल क्रॉस आर्म्स दोनों तरफ स्ट्रिंग इंसुलेटर को प्लेस करेगी और जो एंड टर्मिनल पे स्टार्ट और एंड पे डबल पोल स्ट्रक्चर है उन पे एक सिंगल हॉरिजॉन्टल क्रॉस आर्म्स होगी। तो टोटल हमें दस क्रॉस आर्म्स इन छह डबल पोल स्ट्रक्चर पे लगानी है। दो Km length की पचास मीटर स्पान वाली लाइन में जो पैंतीस सिंगल पोल लगाएंगे उनका स्ट्रक्चर यहाँ दिखाए अनुसार पीली हाईलाइट में आया पोल स्ट्रक्चर होगा। हर पोल पे हम एक we cross arms लगाएंगे जिसमें पिन इंसुलेटर की ये जो पोजीशंस है उनमें तो एक हज़ार सत्तर मिलीमीटर का एक मीटर और सात सेंटीमीटर का डिस्टेंस होगा, लेकिन ये पूरे क्रॉस आर्म्स की लेंथ उन्नीस सौ अस्सी मिलीमीटर है और ये एक सी चैनल है जिसका साइज पैंसठ बाई पैंसठ है और थिकनेस छह मिलीमीटर है। हर पोल पे एक कुल पैंतीस ऐसी we cross arms हम इस्तेमाल करेंगे। पीछे से we cross arms को एक क्लैंप से जो पचास मिलीमीटर चौड़ाई का और आठ मिलीमीटर मोटाई का है सफिशिएंट लेंथ के साथ होगा। दो जगह से नट बोल्ट वाशर से हम सोलह एम एम डायामीटर के से कसेंगे और ऐसा बैक क्लैंप का एक पीस का वेट एक पॉइंट दो के जी के आसपास हो सकता है। पोल के टॉप पे हैम्पर में हम एफ शेप का यहाँ आप देखिए एक क्लैंप इस्तेमाल करेंगे और उस क्लैंप में पिन इंसुलेटर की पिन के ऊपर हम बोल्ट लगा के उसे कस देंगे। एक पोल पे दो पिन इंसुलेटर क्रॉस आर्म्स के ऊपर और एक एफ क्लैंप पे कुल तीन लाइन के तारों के लिए तीन पिन इंसुलेटर हो जाएंगे। पोल पे तीन से साढ़े चार मीटर की हाइट के बीच में लगभग एक पॉइंट दो मीटर हाइट का बार्बर वायर का एंटी क्लाइंबिंग सेट लगाएंगे जिसे दोनों तरफ ऊपर और नीचे क्लैंप से कस देंगे। लगभग ढाई मीटर हाइट पे एक डेंजर प्लेट लगाएंगे और पोल की स्पाइरल कॉइल की इकोनॉमिक अर्थिंग कर देंगे। कुछ सिंगल पोल सपोर्ट्स पे हमें एंगल डेविएशन होने के कारण हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को बैलेंस करने के लिए स्टे की जरूरत होगी। अधिकांश single pole straight line alignment में होंगे तो उन्हें किसी तरह के स्टे अरेंजमेंट की जरूरत नहीं रहेगी। डी पी स्ट्रक्चर के लिए पोल हम रीइंफोर्स सीमेंट कंक्रीट के लेंगे जो ज्यादा स्ट्रेंथ वाले होंगे और इनमें स्ट्रेंथ को इंक्रीज करने के लिए बीच में एच ब्रेसिंग बनाते हुए दो बेल्टिंग एंगल लेंगे, पचास बाई पचास छह एम एम मोटाई की, सत्रह सौ अस्सी एम एम लंबाई की। ये दो बेल्टिंग एंगल्स के बीच में हम क्रॉस ब्रेसिंग करके ब्रेसिंग एंगल्स लगा देंगे। ये ब्रेसिंग एंगल्स की लेंथ तेईस सौ तिरासी एम एम हो सकती है और इन बेल्टिंग एंगल्स और ब्रेसिंग एंगल्स को हम सुटेबल पोल क्लैंप से जो पचास एम एम चौड़ाई और आठ एम एम मोटाई का है उनसे क्लैंप कर देंगे। और क्लैंपिंग के लिए हम सोलह मीटर डायामीटर और पचास मिलीमीटर लेंथ के बोल्ट्स का नट और वाशर और लोक नट के साथ इस्तेमाल करेंगे। ऊपर डिस्क टाइप स्ट्रेन इंसुलेटर को प्लेस करने के लिए हम स्ट्रेट चैनल क्रॉस आर्म्स का इस्तेमाल करेंगे। ये स्ट्रेट क्रॉस आर्म्स अगर ज्यादा इंटरकंडक्टर स्पेसिंग चाहिए तो अट्ठाईस सौ एम एम लंबाई की हो सकती है, नहीं तो हम बाईस सौ एम एम लंबाई की क्रॉस आर्म्स के साथ भी इकोनॉमिक डिजाइन कर सकते हैं और पचास बाई पचास की सी चैनल छह एम एम मोटाई की दोनों तरफ लगाकर हम दोनों तरफ डिस्क इंसुलेटर को प्लेस कर सकते हैं और जो एंड टर्मिनल है उनमें सिर्फ एक सिंगल चैनल लगा के एक ही तरफ डिस्क इंसुलेटर लगाए जा सकते हैं। कट सेक्शन के एंकर पोल और बड़े एंगुलर डेविएशन के पोल के ऊपर दोनों तरफ हम स्ट्रेन इंसुलेटर पे लाइन को समाप्त कर लेंगे। लाइन को एक जंपर से कनेक्ट करते समय पोल के ऊपर यहाँ पिन इंसुलेटर भी लगाएंगे। तो हमें ऐसे डबल पोल पे थ्री फेज की लाइन के लिए छह डिस्क इंसुलेटर और उनके हार्डवेयर चाहिएंगे। जो ग्यारह के वी लाइन पे हम डिस्क इंसुलेटर इस्तेमाल कर रहे हैं वो टंग और कैल्विस टाइप होते हैं जिनमें चालीस किलो न्यूटन की स्ट्रेंथ होती है। डिस्क की डायमीटर दो सौ पचपन एम एम और लेंथ एक सौ पैंतालीस एम एम है। डिस्क इंसुलेटर को पोल के साथ लगाने के लिए जो हार्डवेयर फिटिंग है उसमें स्ट्रेन टाइप क्लैंप्स बॉल और सॉकेट टाइप होते हैं और इन्हें लगाने के लिए सुटेबल नट बोल्ट वाशर यहाँ क्लैंप्स के साथ हम लगा देंगे। ग्यारह के वी की लाइन पे बारह के we strength के जो पिन इंसुलेटर हैं पिन हार्डवेयर के साथ यहाँ हम ऊपर लगा देंगे। डबल पोल पे दो एंटी क्लाइंबिंग डिवाइस और एक ढाई मीटर लेंथ पे डेंजर प्लेट लगाएंगे। सभी डबल पोल स्ट्रक्चर की हम चालीस एम एम डायमीटर और ढाई मीटर लेंथ के पाइप से पाइप इलेक्ट्रोड अर्थिंग करेंगे और अर्थिंग का हमारा इलेक्ट्रोड दोनों डबल पोल से बारह सौ एम एम की दूरी पे एक ट्रायंगुलर शेप बनाता हुआ बीच में आएगा। एक ही पाइप इलेक्ट्रोड से हम दोनों पोल के ऊपर जितने भी मेटेलिक स्ट्रक्चर है उन सब की अर्थिंग कर देंगे। जो कट सेक्शन और एंगुलर डेविएशन के डबल पोल हैं उन पे ये जो दो ऊपर क्रॉस आर्म्स लगाई हुई थी जिन पे दोनों तरफ डिस्क इंसुलेटर लगाए हुए हैं उनमें प्रॉपर क्लैंपिंग अरेंजमेंट से दोनों तरफ हम गाई या स्टे अरेंजमेंट कंप्लीट सेट लगा देंगे, जिसमें एंकर प्लेट के साथ एंकर रोड, स्टे वायर के साथ एग इंसुलेशन से होती हुई टर्न बकल के साथ पोल क्लैंप पर अटैच हो जाती है और एक डबल पोल पे हम चार से लेके छह तक जैसी रिक्वायरमेंट होगी स्टे अरेंजमेंट करेंगे। जो स्टार्ट और डेड एंड के टर्मिनल्स हैं उन पे भी आर सी सी के डबल पोल स्ट्रक्चर, बेल्टिंग और ब्रेसिंग का अरेंजमेंट दूसरे डबल पोल की जैसे ही है, लेकिन ऊपर सिर्फ एक स्ट्रेट क्रॉस आर्म्स लगी हुई है और उसके एक तरफ तीन स्ट्रेन टाइप डिस्क इंसुलेटर लगाए हुए हैं और दूसरी तरफ सिर्फ दो गाई स्टे अरेंजमेंट्स हैं, चार की बजाय केवल दो। बाकी चीजें anti climbing devices, danger plate, pipe earthing और स्टे का जो अरेंजमेंट है वो दूसरे डबल पोल जैसा ही है। दो किलोमीटर लंबी एच टी लाइन को हम weasel A C S R conductor से बनाते हैं, तो ऐसी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन में जो टोटल एक्चुअल लेंथ है उससे तीन परसेंट एक्स्ट्रा लेंथ हम सेग और दूसरी वेस्टेज को काउंटर बैलेंस करने के लिए लेते हैं तो हमारी दो किलोमीटर लेंथ में तीन परसेंट अगर एक्स्ट्रा लेंथ जोड़ दें और तीनों फेज की तीन लाइनें थ्री वायर सिस्टम में total Weasel A C S R conductor की लेंथ छह पॉइंट एक आठ किलोमीटर हो जाएगी और ये पूरी लाइन में सबसे महंगा सिंगल आइटम हो जाएगा। टोटल लाइन में सिर्फ टर्मिनल जो पोल्स हैं उन पे इंसुलेशन के लिए हम स्ट्रेन टाइप डिस्क इंसुलेटर का अकेले इस्तेमाल करते हैं, बाकी सारे सिंगल पोल और बीच में चाहे वो कट सेक्शन सैक डिवीजन के इंटरमीडिएट पोल हो या बड़े एंगुलर डेविएशन के डबल पोल हो, जंपर के कनेक्शन करते समय जंपर को पिन इंसुलेटर से सेपरेट करते हैं। तो प्रत्येक पोल पे तीनों लाइनों के तीन पिन इंसुलेटर हैं, तो टोटल इकतालीस सपोर्ट में से दो एंड सपोर्ट को छोड़ने के बाद बचे हुए सारे सपोर्ट्स पे हर सपोर्ट पे तीन पिन इंसुलेटर के हिसाब से टोटल एक सौ सत्रह पिन इंसुलेटर की हमें रिक्वायरमेंट होगी। बीच के सारे चारों डबल पोल पे हमें दोनों तरफ जो स्ट्रेट क्रॉस बार्स लगी है उन पे तीन तीन तीनों लाइनों के डिस्क इंसुलेटर हैं, जबकि किनारों पे टर्मिनल्स पे जो डी पी आई है उनमें सिर्फ एक ही तरफ तीन डिस्क इंसुलेटर हैं। तो अगर हम सारे डिस्क की संख्या गिने तो वो तीस डिस्क इंसुलेटर हो जाएंगे। इस मटेरियल लिस्ट और डिस्क्रिप्शन का आप एक स्क्रीनशॉट भी ले लें तो आपके लिए ये यूजफुल रहेगा। पूरी ट्रांसमिशन लाइन में जो बीच के चार डबल पोल हैं, दो कट सेक्शन एंकर पोल और दो बड़े एंगल डेविएशंस वाले पोल, उन पे दोनों तरफ हमने स्ट्रेट क्रॉस आर्म्स पर डिस्क इंसुलेटर हार्डवेयर के साथ दोनों तरफ हर लाइन के टर्मिनेशंस को स्ट्रेन डिस्क इंसुलेटर पर कर लिया था और लाइन की कंटिन्यूटी बनाते हुए ये जो छोटा अलग से कंडक्टर लेंथ हम जोड़ते हैं इसे जंपर कहते हैं। जंपर को पोल से एक पिन इंसुलेटर से सेपरेट किया जाता है। जंपर और कंडक्टर दोनों एल्युमिनियम कंडक्टर होने चाहिए, दोनों की करंट कैरिंग कैपेसिटी सेम होनी चाहिए और एक अच्छे लाइन से जंपर के कनेक्शन करते समय हम P G parallel groove clamp का इस्तेमाल करते हैं और दो नट बोल्ट वाले ऐसे पैरेलल ग्रूव क्लैंप बहुत अच्छे जंपर के नीट और इफेक्टिव कनेक्शंस बना देते हैं जो मेंटेनेंस फ्री लंबी सर्विसेज देते हैं। जंपर के ऊपर हम पोर्सलिन की बीड्स या पी वी सी के स्लीव्स लगा सकते हैं ताकि बर्ड केज बन जाए, पक्षी इसके ऊपर ना आ पाए। लाइन में जो दो किलोमीटर लेंथ थी उसमें तीन परसेंट अलाउंसेज अगर सेग और वेस्टेज के साथ हम रखें और तीनों लाइन की total conductor length six point one eight kilometre आ जाएगी। हमने लाइन करंट अपरेंट पावर में root three times line voltage के डिवीजन से एक सौ पाँच एम्पियर से जो सुटेबल कंडक्टर है वो वीजल जिसका aluminium cross section area T five M M square है वो सेलेक्ट कर लिया था और ऐसे वीजल कंडक्टर की करंट कैपेसिटी एक सौ साठ एम्पियर है। बीच में एक स्टील का रीइंफोर्समेंट है और चारों तरफ एल्युमिनियम के current carrying conductor same diameter two point five nine M M के हैं। Total aluminium area thirty M M square एक सौ साठ एम्पियर तक का करंट कैरी कर सकता है। स्टील की इस इनर कंडक्टर और आउटर एल्युमिनियम कंडक्टर के बीच में हम एक एंटी कोरोसिव ग्रीज लगाते हैं जो स्टील और एल्युमिनियम के बीच में केमिकल रिएक्शंस को रोकता है। ट्रांसमिशन लाइन पे दो जगह जो कट सेक्शन एंकरिंग डी पी है उन पे हर डी पी पे चार स्टेक का अरेंजमेंट है जो गाई सपोर्ट का काम करेंगी। जो एंगुलर डेविएशन है उन पे दोनों पोल पे एक एक स्टे अरेंजमेंट, कुल दो स्टे अरेंजमेंट दोनों नंबर ऑफ डेविएशन पे होंगे। जो हमारे डेड एंड की डी पी है उन पे भी हम दो स्टे पर डी पी लगाएंगे। कुछ स्मॉल एंगुलर डेविएशन पे जो सिंगल पोल सपोर्ट्स हैं उन पे भी हमें स्टे या गाई अरेंजमेंट्स देना पड़ेगा। ऐसे तीन पोल हैं पूरी इकतालीस पोल की लाइन में, तो टोटल हमें उन्नीस स्टे सपोर्ट लगाने पड़ेंगे और स्टे सपोर्ट पे पोल क्लैंप के साथ हम टर्न बकल को लगा देंगे। टर्न बकल सोलह एम एम डायमीटर और चार सौ पचास एम एम लेंथ की है, जिसमें यहाँ जो टर्निंग हुक है उसकी मदद से हम स्टे वायर में टेंशन को एडजस्ट कर सकते हैं। एग इंसुलेटर का हम इस्तेमाल स्टे वायर और टर्न बकल के बीच में नीचे के पोर्शन को सेफ रखने के लिए करेंगे और स्टे वायर सात तार हमारे दस S W G three point one five M M diameter के से हम एंकर प्लेट और एंकर रोड को जोड़ देंगे। हमारी एंकर प्लेट दो सौ एम एम बाई दो सौ एम एम या तीन सौ एम एम बाई तीन सौ एम एम डायमेंशन की छह एम एम थिकनेस की हो सकती है और उस पे दो ढाई सौ ढाई सौ एम एम के लेयर में आधा मीटर हाइट पे आर सी सी कंक्रीटिंग हो जाएगी। अगर हम सीमेंट कंक्रीटिंग नहीं चाहते और एंकरिंग सपोर्ट को अच्छा रखना चाहते हैं तो आर सी सी के बने हुए एंकर प्लेट जो चार सौ पचास एम एम बाई चार सौ पचास एम एम डायमेंशंस की है और पचहत्तर एम एम मोटी है, उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारी पूरी दो किलोमीटर लेंथ पे पैंतीस सिंगल पोल हैं और छह डबल पोल में छह दूनी बारह आर सी सी के पोल, कुल सैंतालीस पोल है। सभी पोल पे हम नीचे से तीन से लेके साढ़े चार मीटर हाइट के बीच में लगभग एक पॉइंट दो मीटर हाइट की एस सी बार्बर्ड वायर की लेंथ लगाते हैं ताकि कोई अनऑथराइज्ड पर्सन पोल के ऊपर चढ़ने का काम ना कर सके। बार्बर्ड वायर में चार इस तरह की क्रोमेटिन डिप्ड हार्ड पॉइंट्स हैं जो बाहर नुकीले टेढ़े किए हुए निकाले हुए होते हैं और ये वायर में पिचहत्तर मिलीमीटर में दस बारह मिलीमीटर कम ज्यादा डिस्टेंसेस पे रखे जाते हैं और इन्हें पोल के ऊपर हम हेलिकली रैप कर देंगे और दो वायर के बीच में पोल पे जब रैपिंग करेंगे, अभी हम डायग्राम में दिखाते हैं, तो पिच ये जो गैप है वो पिचहत्तर एम एम के आसपास रहेगा। हम पोल पे तीन से साढ़े चार मीटर लेंथ के बीच में इसकी लगभग चार फीट लंबाई लगाते हैं और अब कोई आदमी बिना लैडर या दूसरे सपोर्ट के पोल पर चढ़ नहीं पाएगा। कुछ पोल पर हम उभरी हुई स्पाइक्स का भी इस्तेमाल करते हैं और वो इसी तरह का एंटी क्लाइंबिंग डिवाइसेस का काम करती है। एस टी के ग्यारह के we voltage ग्यारह हजार वोल्ट बहुत खतरनाक वोल्टेज है। आम लोगों को जो इस खतरों से जानकार नहीं है उन्हें चेतावनी संकेत देने के लिए हर पोल सपोर्ट पर डी पी पे भी केवल एक डेंजर बोर्ड लगाया जाता है। डेंजर बोर्ड सफेद विट्रस एनामल कोटिंग के ऊपर लाल रंग से अंग्रेजी में डेंजर और हिंदी या लोकल लैंग्वेज में यहाँ इक्विवेलेंट डेंजर का हिंदी में जैसे खतरा या दो भी लोकल लैंग्वेज में होगा, और इंग्लिश और लोकल लैंग्वेज में जो वोल्टेज है उसकी वैल्यूज और साथ में खतरे के निशान में हड्डियां और ये खोपड़ी का जो निशान है वो बनाया जाता है। जो ग्यारह केवी के हमारे डेंजर बोर्ड्स हैं वो four is to five dimensions में दो सौ एम एम बाई ढाई सौ एम एम डायमेंशन के साथ होंगे। इसके किनारे राउंडेड होंगे और जो डेंजर प्लेट की मोटाई है वो एक पॉइंट छह एम एम होगी। और एक स्टैंडर्ड सेटअप है, कौन सा फॉन्ट लेना है, सेंट्रलाइज्ड क्या डायमेंशंस लेनी है, वो सब स्टैंडर्ड स्पेसिफाइड है। ग्यारह केवी के लाइन में कंटिन्यूअस अर्थ वायर नहीं चलता, तो हर पोल की इंडिविजुअल सेपरेट अर्थिंग करनी होगी। तो हम सिंगल पोल के लिए इकोनॉमिक स्पाइरल कॉइल इलेक्ट्रोड की अर्थिंग करेंगे। आठ एस डब्ल्यू जी का लगभग दस मीटर लंबा तार का पचास एम एम डायमीटर के साथ एक सौ पंद्रह टन के साथ एक कॉइल बनाएंगे जो लगभग साढ़े चार सौ एम एम डायमेंशन की होगी और इसे ग्राउंड में डेढ़ मीटर नीचे खड्डा करके प्लेस कर देंगे और अल्टरनेट डेढ़ सौ एम एम की चारकोल और नमक की लेयर करके सॉइल की कंडक्टिविटी भी बढ़ा के ग्राउंड रेजिस्टेंस को, टावर के फुट रेजिस्टेंस को कम करेंगे। और ये जो स्पाइरल कॉइल अर्थ इलेक्ट्रोड है इसकी पोजीशन पोल की सेंटर लाइन से बारह सौ एम एम एक पॉइंट दो मीटर दूर रखेंगे ताकि पोल के नजदीक स्टेप और टच वोल्टेज के मैग्नीट्यूड ज्यादा ना हो। जो डबल पोल स्ट्रक्चर है उनमें दोनों पोल के बीच में हम एक पच्चीस एम एम के सॉलिड स्पाइक्स या चालीस एम एम के पाइप की ढाई मीटर लेंथ को ग्राउंड करके ग्राउंडिंग करेंगे और अर्थ इलेक्ट्रोड को पोल के ग्राउंड वायर से आठ एस डब्ल्यू जी के जी आई तार से जोड़ते समय बढ़िया नट बोल्ट कनेक्शन से या पैरेलल ग्रुप क्लैंप से कनेक्टिविटी बनाएंगे। बची हुई मटेरियल लिस्ट की भी डिस्क्रिप्शन स्टडी कर लेते हैं। पैंतीस सिंगल पोल और छह डबल पोल के बारह पोल, कुल सैंतालीस पोल पे तीन से साढ़े चार मीटर हाइट के बीच में एंटी क्लाइंबिंग बार्बड वायर लगाएंगे जो चार फुट की लेंथ में लगाया जाएगा। सभी पैंतीस सिंगल पोल पे स्पाइरल कॉइल इलेक्ट्रोड से अर्थिंग करेंगे और अर्थ वायर आठ एस डब्ल्यू जी का लेंगे। स्पाइरल कॉइल में दस मीटर लेंथ में पचास एम एम डायमीटर के एक सौ पंद्रह टर्न्स चार सौ पचास एम एम लेंथ बनाएंगे और ये इलेक्ट्रोड जमीन से डेढ़ मीटर की गहराई पर नमक और चारकोल की अल्टरनेट लेयर के बीच में अर्थिंग प्रोवाइड करेगा। सभी डी पी पे हम पच्चीस एम एम के सॉलिड एम एस स्पाइक्स या चालीस एम एम के होलो पाइप से अर्थिंग करेंगे। ये पाइप या स्पाइक ढाई मीटर लंबे हैं और एक क्लैंप से आठ एस डब्ल्यू जी का वायर अर्थिंग स्ट्रक्चर से जुड़ेगा। सभी इकतालीस सपोर्ट पे डेंजर बोर्ड खतरे का निशान सफेद बेस प्लेट पे लाल अक्षरों से खोपड़ी और हड्डियों के खतरे के निशान के साथ लगाया जाएगा। सभी डबल पोल पे हम सीमेंट कंक्रीट की ग्राउटिंग करेंगे। कुछ स्पेसिफाइड सिंगल पोल पे भी हमें सीमेंट कंक्रीट की ग्राउटिंग एक तीन छः के रेशो में एक सीमेंट, तीन कोरस सैंड और सिक्स फोर्टी एम एम के स्टोन क्रशर्स की मदद से हम फाउंडेशंस में स्ट्रेंथनिंग करेंगे। कुछ स्टे सपोर्ट्स को भी सीमेंट कंक्रीट से ग्राउटिंग करते हैं। इसके अलावा हमें कुछ लमसम अमाउंट में नट बोल्ट वाशर्स और फिटिंग्स और एसेसरीज की भी आवश्यकता रहेगी। आशा है इस लंबी लेकिन इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव video से दो किलोमीटर लंबी इकतालीस पोल सपोर्ट वाली पचास मीटर स्पान के साथ दो कट सेक्शन, दो एंगल डेविएशंस वाली लाइन में किस तरह से हमने मटेरियल कैलकुलेशन की है और मटेरियल की डिटेल डिस्क्रिप्शन क्या है, क्वांटिटी क्या है, वो अच्छी तरह से कैलकुलेट करना आपको आ गया होगा। एग्जाम में इसी तरह के क्वेश्चनों को आंसर करने के लिए इस video डिस्क्रिप्शन में नोट्स की जो लिंक दी हुई है उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको अगर ये लर्निंग वर्क अच्छा लगा है तो इसे लाइक भी कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे इतनी ही खूबसूरत इंफॉर्मेटिव video के साथ।